स्वागत है। और बच्चों कैसे हो, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। और आपकी जो तैयारी है अब तो बहुत पीक पॉइंट पे चल रही होगी, बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी, ठीक है ना। बहुत तो क्या है, हमने क्या है सभी क्या है एक मैराथन क्लास ले ली है, ठीक है ना। आप सभी बच्चों के क्या है रिकमेंडेशन पर, ठीक है ना, यानी क्या है आपके क्या है सभी ने क्या है बहुत ज़्यादा कमेंट किए हैं। तो इस चक्कर से लेकर क्या है आज बच्चों हम क्या है एक और मैराथन लेकर आने वाले हैं, ठीक है ना। तो तैयार रहना आज आठ बजे शाम के लिए, ठीक है ना। सभी क्या है अपना क्या है जैसे उस दिन क्या है उस दिन की तरह ही क्या है जैसे अपना सभी ने क्या है फ़ोन वोन चार्ज चार्ज करके रख लिया था, बिल्कुल बहुत अच्छे से क्या है पूरी क्या है इतनी सभी बच्चों ने एक साथ लाइव क्लास देखी थी, बहुत अच्छा था, ठीक है ना। तो उसी तरीके से बहुत क्या है अच्छे तरीके का क्या है पेपर आपको क्या है मॉडल सेट कराने वाले हैं, ठीक है ना। मैराथन क्लास में आज क्या है सब इंग्लिश भी कराएंगे उसमें, ठीक है, और निबंध भी क्या है उसमें कराने वाले हैं, ठीक है ना। तो शाम को क्या है आज आठ बजे बिल्कुल तैयार रहना मॉडल पेपर करने के लिए, ठीक है ना, मैराथन क्लास के लिए, ठीक है ना। तो मैं जो मैराथन क्लास है बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन करनी गई है, ठीक है ना। और शाम को क्या है आठ बजे स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखना शाम को आठ बजे आना ना भूलें, ठीक है ना। अपना जो तैयारी है वो क्या है और भी बेहतर करने के लिए। तो देखो हमने क्या है ये जो क्वेश्चन थे यहाँ पे मैथ के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं इस टाइम पर, ठीक है। तो मैथ के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, यहाँ तक हमने क्या है कर लिया था। ये वाला जो क्वेश्चन था वो हमने क्या है होमवर्क में दिया था, ठीक है ना। तो देख लेते हैं इस होमवर्क वाले क्वेश्चन के लिए, ठीक है ना। <clears throat> इस होमवर्क वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं किस तरीके से इसे करना है, ठीक है।
आंटी
तुम लोगों के दिए लास्ट डिलीवर होंगे।
ये छोड़िए आंटी, आप हमारे साथ चलिए।
कहाँ?
चलिए ना।
दिवाली है बेटा, इतने सारे ऑर्डर्स हैं।
आप चलो ना।
पूरी कॉलोनी के लिए दिए बनाने हैं।
आंटी अब आपको कॉलोनी के लिए नहीं, पूरे शहर के लिए दिए बनाने हैं।
मेरी दुकान कैडबरी की आड़ में।
हर साल आपके दिए कॉलोनी को सजाते हैं।
इस साल पूरे शहर को सजाएं तो कैसा रहेगा?
होमवर्क वाले क्वेश्चन के लिए, ठीक है ना। <clears throat> इस होमवर्क वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं किस तरीके से इसे करना है, ठीक है। तो देखो देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। क्वेश्चन में बोल रहा है जयदेव व कार्तिक अंकित और मिहिर से लंबे हैं, ठीक है ना। अंकित और मिहिर से लंबे हैं, मिहिर और कार्तिक अंकित से मोटे हैं, ठीक है ना। फिर क्या पूछ रहा है ये, ये पूछ रहा है दिए गए विकल्प में कौन सा लड़का मिहिर है, हमें मिहिर याद करना है कौन सा है, ठीक है ना। तो देखो लगाते हैं, जयदेव व कार्तिक, जयदेव और कार्तिक हैं वो अंकित और मिहिर से लंबे हैं, अंकित और मिहिर से लंबे हैं, यानी कि इनमें से कोई होगा जयदेव और इनमें से कोई होगा कार्तिक, ठीक है ना। क्योंकि क्या है जयदेव और कार्तिक हैं वो अंकित और मिहिर से लंबे हैं, यानी कि दो लोग ये हैं हमारे, इनसे क्या है जयदेव और कार्तिक लंबे हैं, तो ये क्या होंगे, ये दोनों क्या होंगे लंबे हैं, यानी क्या है ये कौन होंगे, जयदेव और कार्तिक होंगे ये, ठीक है, लगा दिया। और फिर क्या है, मिहिर और कार्तिक अंकित, मिहिर और कार्तिक अंकित से मोटे हैं। तो देखो मिहिर, इसका मतलब क्या है, मिहिर और कार्तिक, मिहिर और कार्तिक, इसका मतलब क्या है, कार्तिक कौन होने वाला है, कार्तिक कौन होने वाला है बच्चा। देखो यहाँ से पकड़ो क्वेश्चन के लिए, बोला है मिहिर और कार्तिक अंकित से मोटे हैं। मिहिर और कार्तिक क्या है, अंकित से मोटे हैं, ठीक है। तो मोटे का मतलब ये है लड़का इनमें मोटा, ये क्या है पतला है, तो इसका जो राइट आंसर बनने वाला है वो कौन सा हो जाएगा हमारा, ए का, का वाला, यानी लड़का का, यानी क्या है जो कौन सा लड़का मेहर है, तो मेहर कौन सा हो जाएगा, का वाला क्या है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि बोल रहा है मेहर और कार्तिक अंकित से मोटे हैं, मेहर भी मोटा है और कार्तिक भी मोटा है, ठीक है ना। यानी तो मेहर को, मेहर भी मोटा है और कार्तिक मोटा, इनकी इसका मतलब क्या है, राइट आंसर ये हो जाएगा। बच्चों इसी तरीके से क्या है आपका थ्योरेटिकल, मैं बार बार बता रहा हूँ आपको, जो VidyaGyan में जो पेपर आता है वो थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रखता है वो, ठीक है ना। थ्योरेटिकल जो बेस्ड क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा रखता है, तो बिल्कुल क्या है क्वेश्चनों को इनको बार बार थ्योरी का मतलब समझ लो, किस तरीके से थ्योरी को हम क्या है अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। तो <clears throat> यदि आप क्या है ये थ्योरी को यूज कर लिए तो बहुत अच्छे से क्या है आपके इनके आंसर दे सकोगे, ठीक है ना। देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक मेज पर छः लोग बैठ सकते हैं, एक मेज है कोई, उस मेज पर क्या है छः लोग बैठ सकते हैं, ठीक है ना। विकल्प में कौन सा <coughs> सॉरी विकल्प बताना है कि कौन सा विकल्प बताता है कि 114 लोगों के बैठने के लिए ऐसी कितनी मेजें चाहिए, ठीक है ना। तो देखो क्वेश्चन को ध्यान से समझ लो पहले, क्या है, एक मेज पर छः लोग बैठ सकते हैं, ठीक है। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प बताता है कि 114 लोग के बैठने के लिए ऐसी कितनी मेजें चाहिए। तो देखो 114 लोग बैठाने हैं, कितने 114, और एक मेज पर क्या है छः लोग बैठते हैं, तो एक मेज पर निकालने के लिए क्या है, सॉरी 114 लोग बैठाने हैं, ठीक है ना। तो वो, वो पूछ रहा है इसमें कि कितनी मेज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, छः से इसमें भाग करेंगे तभी तो आएगा, ठीक है, तभी तो आएगा ना। तो देखो देख लेते हैं छः से क्या है, छः को एक सौ चवालीस से घटाना है तो घटाने से तो बनेगा नहीं, क्या छः को एक सौ चवालीस से जोड़ना है तो ये भी नहीं बनेगा, और एक सौ चौदह को क्या है छः से भाग करना है तो ये ऑप्शन क्या है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है मान लिया तिरपन नंबर क्वेश्चन। देखो तिरपन नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है ये है, ऊपर दिए गए संख्या बॉक्स को सही बनाने के लिए खाली डिब्बे में आना चाहिए, यानी खाली डिब्बे में क्या आएगा। देखो क्या इसमें बराबर का चिन्ह आने वाला है क्या, ठीक है ना, क्या बराबर का चिन्ह आने वाला है, क्या गुणा का चिन्ह आने वाला है, वो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कैसे है, ठीक है ना। तो देखो इसमें जो आएगा, क्योंकि ये पाँच बटे पाँच ये चार बटे चार है, पाँच बटे पाँच और पाँच से काट लोगे पाँच एकम पाँच एक आ जाएगा, ऐसे ही चार बटे चार को क्या है एक से चार, चार एकम चार ये काट लोगे एक आ जाएगा, तो यानी ये आया हमारा एक बराबर एक, ठीक है ना, एक बराबर एक यानी दोनों क्या है बराबर आ गए, इसलिए क्यों लगाया हमने बीच में बराबर चिन्ह, क्योंकि दोनों बराबर आए, तो इसमें जो चिन्ह आने वाला है वो बराबर का चिन्ह आ जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों।
देखो इस तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं बच्चों। मैं बार बार कह रहा हूँ आपसे कि प्री की जो मेहनत की है आपने, वो मेहनत आप बेकार बिल्कुल मत जाने ना। ऐसे क्वेश्चन थ्योरेटिकल वाले, थ्योरेटिकल वाले जो क्वेश्चन हैं उनको देख कर जाना, उनका तरीका समझ के जाना कि कैसे तरीके से क्या है इन्हें सॉल्व हमें करना होता है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे से क्या है इनको करके जाना। और आज क्या है आपकी क्या है इतने बहुत ही ज़्यादा क्या है बच्चों ने कमेंट किए थे, तो इसलिए क्या है आज शाम को आठ बजे एक और क्या है मैराथन क्लास आने वाली है, तो उस मैराथन क्लास के लिए भी क्या है तैयार रहें, ठीक है ना।
हा हे कपडे बघ. हे हे बॅग बॅग ठेव. अरे.
एक और क्या है मैराथन क्लास आने वाली है, तो उस मैराथन क्लास के लिए भी क्या है तैयार रहें, ठीक है ना। टाइम बता दिया मैंने कितना, आठ बजे। <clears throat> तो देखो क्वेश्चन दे रखा है, मान लो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये बोल रहा है कि आशा ने कुछ आकारों की मदद से एक चित्र बनाया। कुछ आकार है ये, देखो ये है, ये है, ये है, ये है, ये आकार है। इन आकारों की मदद से क्या बनाया है, चित्र बनाया है, ठीक है ना। अब आपको पता ही नहीं होगा जब पेपर में कि किस तरीके से आकार होते हैं, किस तरीके से इन्हें क्या है ऐड करना होता है, ठीक है ना। तो आपको दिक्कत होगी पेपर में, ठीक है ना। तो मैं आपको क्या है तरीका बता देता हूँ कि किस तरीके से क्या है क्वेश्चन आते हैं और कैसे क्या है तरीके के फंसने वाले हैं, ठीक है ना। तो तरीका समझ जाओ तो क्वेश्चन आसानी से कर ले जाओगे, ठीक है। तो क्या है, ऊपर दिए गए चित्र चित्र में कितने वर्ग हैं, तो हमें बताना है कि कितने इसमें वर्ग बने हुए हैं। तो देखो वर्ग का मतलब क्या होता है, जिसकी सभी भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, वो क्या कहलाता है, हमारा वर्ग कहलाता है। तो देखो एक ये वर्ग वर्ग बन रहा है, एक ये बन रहा है दो, ठीक है ना, और एक ये बन रहा है तीन, ठीक है ना। इसको वर्ग मत गिनना, ठीक है ना, इसको वर्ग मत गिनना, वरना क्या है दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। तो हमारा जो राइट आंसर बनने वाला है वो कौन सा हो जाएगा, तीन, ठीक है। यानी क्या है सी ऑप्शन क्या है हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कितने कौन कौन से बने थे, एक ये बना था, दूसरा ये बना था और तीसरा ये बना था, ठीक है ना। ये वाला वर्ग नहीं बनना है बच्चों, ये वाला मत समझो कि ये वाला वर्ग बन रहा है, ये कुछ इस तरीके से एक घूमी हुई आकृति है, इस तरीके से, ये इस तरीके से घूमी हुई आकृति है। लेकिन क्या है इसमें जो वर्ग होता है वो कोना क्या है बिल्कुल इस तरीके से होता है, यानी यह नब्बे डिग्री का कोण बनता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो मैं इसीलिए क्या है ये क्वेश्चन लेकर आया हूँ थ्योरेटिकल वाले, कि आपको इनका तरीका समझ में आ जाए, ठीक है ना। तरीका समझ में आ जाएगा तो क्या है बहुत अच्छे तरीके से इनको क्या है क्वेश्चन कर ले जाओगे। और यदि यार आप पहली पहली बार क्या है ऐसे क्वेश्चनों को देखोगे तो वहाँ पर क्या है आपको क्या है दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। मैं बता रहा हूँ आज आपके क्या है शाम वाली मैराथन क्लास में क्या है इंग्लिश भी आने वाली है, इंग्लिश का पैसेज भी आने वाला है, ठीक है ना। तो ध्यान से समझ लेना, ठीक है ना, बता रहा हूँ मैं आपके लिए। तो बिल्कुल तैयार रहना आठ बजे। और वो क्लास क्या है केवल आपको लाइव ही देखने को मिलेगी। यदि लाइव आप यदि क्या है आठ बजे आ गए तो ही देखने को मिलेगी, यदि लाइव नहीं आ पाए तो ठीक है ना, तो वो क्लास क्या है देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है ना। मैं बता दे रहा हूँ आपके लिए। और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो क्या है आपको आसानी से क्या है देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है वो, देखो ये है विनोद बेंगलोर के चिन्नास्वामी स्टेडियम में एक आईपीएल का मैच देखने चाह देखना चाहता है। उसके पिता रविवार को होने वाले मैच उसके पिता रविवार को होने वाले मैच के लिए उसे ले जाते हैं, ठीक है ना। ध्यान से पढ़ लेना क्वेश्चन। देखो थ्योरेटिकल वाले जो क्वेश्चन होते हैं उन्हें क्या है ध्यान से अगर आप पढ़ लोगे तभी आंसर दे पाओगे, ठीक है ना। क्योंकि क्या है उनका क्या है जो आंसर होता है उसकी थ्योरी में ही क्या होता है, छुपा हुआ होता है, ठीक है ना। तो उस थ्योरी को ध्यान से पढ़ना है आपको लिए। नीचे दिए गए क्या है कैलेंडर में अप्रैल 2012 में खेले जाने वाले मैचों का विवरण विवरण दे रखा है। यानी क्या है 2012 में क्या है ये, ये मैच खेले जानी है उनका विवरण क्या है हमारे लिए इसमें दे रखा है नीचे दिए गए। अब इसमें क्या बताना है, विनोद के पिता इनमें से, इसमें बताना है कि जो विनोद के पिता हैं इनमें से किस मैच के लिए उसे ले गए होंगे, यानी विनोद के पिता इनमें से किस मैच के लिए उसे ले गए होंगे। तो देखो इसका मतलब क्या है, जब वो क्या है संडे को गया है, ठीक है ना, किस दिन गया है संडे, यानी कि रविवार को गया है वो, ठीक है। तो देख लेते हैं कैसा है ये। देखो <clears throat> सात अप्रैल रॉयल चैलेंजर्स बनाम दिल्ली डेयर डेविल्स का हुआ है। आठ अप्रैल के लिए क्या है रॉयल चैलेंजर्स ये हुआ है, फिर पंद्रह अप्रैल को हुआ है, और फिर सत्रह अप्रैल को हुआ है, और फिर क्या है उनतीस अप्रैल को हुआ है, ठीक है। अब ये दे रखा है तुम्हारे लिए कैलेंडर। कैलेंडर में देखो रविवार कौन से दिन पड़ रहा है। देखो सोमवार इससे तो मतलब है ही नहीं, क्योंकि सोमवार को गए ही नहीं है वो, नहीं मंगलवार को गए हैं वो, नहीं बुधवार को गए हैं वो, ना गुरुवार को, ना शुक्रवार को, ठीक है ना, ना शनिवार को। तो गए कौन से दिन है रविवार को। तो रविवार को देख लो कौन सी तारीख, क्या सात तारीख, सात तारीख रविवार में आ रही है क्या, इसमें एक के बाद आठ आ रही है इसमें, तो रविवार में तो इसको तो देखा नहीं है उन्होंने मैच के लिए, इस वाले मैच को तो देखा नहीं है। फिर देखते हैं दोबारा से, देखो इसे इरेज करके दिखाते हैं। फिर है आठ अप्रैल, आठ अप्रैल तो आ रहा है, आठ अप्रैल तो आ रहा है, क्या पंद्रह आ रहा है, ये पंद्रह देखो पंद्रह भी आ रहा है, ठीक है ना। फिर देख रहा है क्या सत्रह आ रहा है, तो देखो सत्रह नहीं आ रहा है, क्या उनतीस आ रहा है, तो उनतीस भी आ रहा है, ठीक है ना। तो ये हमारे क्या है इसमें कौन कौन से आ रहे हैं, एक तो आठ आ रहा है और एक पंद्रह आ रहा है और एक उनतीस आ रहा है। अब देखो बताओ इसमें कि कौन से क्या क्या है वो देखने मैच के लिए गए हैं, ठीक है ना। देखो यहाँ पे क्या है उसका उनका विनोद बेंगलोर के चिन्नास्वामी स्टेडियम में आईपीएल मैच देखने चाहता, उसके पिता रविवार को क्या है होने वाले मैच को मैच में उसे क्या है ले जाते हैं, ठीक है ना, रविवार को ले जाते हैं। अब आप बताओ कौन सा इसका ऑप्शन क्या है सही हो सकता है। देखो ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं आपके घूमे हुए, ठीक है ना। तो ऐसे क्वेश्चन क्या है आपके घूमे हुए क्या है आने वाले हैं, ठीक है ना। अब ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा हमारा। देखो पहला ऑप्शन दे रखा है रॉयल चैलेंजर्स बनाम दिल्ली डेयर डेविल्स, ठीक है ना। तो दिल्ली डेयर डेविल्स सात तारीख को आ रहा है, तो सात तारीख को तो गए नहीं होंगे क्योंकि इस दिन संडे नहीं पड़ रहा है, ठीक है ना। फिर दे रखा है सी रॉयल चैलेंजर्स बनाम पुणे वॉरियर्स, ठीक है ना। रॉयल चैलेंजर्स बनाम क्या है पुणे वॉरियर्स, तो इसमें क्या है, क्या दिख रहा है तुम्हारे लिए पुणे, पुणे कहाँ पे है इसमें दिख रहा है, देखो ये है सत्रह अप्रैल के लिए, सत्रह अप्रैल के लिए है, ठीक है ना। तो सत्रह अप्रैल क्या पड़ रहा है इसमें, तो देखो सत्रह अप्रैल तो है ही नहीं इसमें रविवार वाले में, ठीक है ना, तो ये भी नहीं होने वाला।
इसी तरीके से क्या है डी वाला, मैं इसीलिए नहीं बता रहा हूँ वो वाला क्वेश्चन ऑप्शन, क्योंकि मैं आपको पूरी चीज़ समझाना चाहता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऑप्शन लगाया और खाली मतलब इस तरीके से टाइम क्या है आपका बर्बाद कर दिया, ठीक है ना। आपको तरीका समझा रहा हूँ किस तरीके से आपको क्या है सवाल वहाँ पे क्या है देखने हैं। मैं बार बार बता रहा हूँ थ्योरेटिकल क्वेश्चन बहुत आने वाले हैं आपके VidyaGyan में, उनका तरीका समझ के जाएँ कि किस तरीके से क्या है सवालों को करना है, ठीक है ना। देखो बी ऑप्शन क्या दे रखा है, रॉयल चैलेंज चैलेंजर्स बनाम राजस्थान रॉयल्स। तो देखो 15 अप्रैल को हुआ है रॉयल चैलेंजर्स बनाम राजस्थान रॉयल्स, क्या ये 15 अप्रैल रविवार में आ रही है क्या? तो देखो बिल्कुल सही बात है, तो इसमें आ रही है, तो ये राइट आंसर क्या है, बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो खंड खा गा, ठीक है ना, खंड गा में क्या है, अभिरुचि संबंधित क्वेश्चन है ये हमारे, यानी क्या है जो रीजनिंग से संबंधित है वो क्वेश्चन है हमारे, ठीक है ना। तो इन्हें हमने क्या है अभी तक ये मैथ से क्वेश्चन संबंधित किए थे। क्या कह रहा है देख लेते हैं क्वेश्चन। हंसा, आयशा और श्रुति बगीचे में सैर कर रहे हैं, ठीक है। तीनों ने प्रवे तीनों ने प्रारंभ के निशान से शुरू किया, ठीक है ना, यहाँ से तीनों स्टार्ट हुए हैं जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। वो क्या है अलग अलग रास्तों से समाप्त पहुंची हैं। देखो ये यानी कि क्या है, जो श्रुति है वो तो क्या है, श्रुति है वो तो इस तरीके से चली है ये, ठीक है ना। थोड़ा सा क्या है चित्र और मैं ऊपर कर देता हूँ जिससे क्या है नीचे वाला पोर्शन आपको दिख जाए, समाप्त वाला, ठीक है ना। हाँ तो ये दे रखा है मान तो यहाँ पे आपको बताना है, अब यहाँ से स्टार्ट करने वाले कौन कौन है, यहाँ पे यहाँ बताना है तीनों में से सबसे अधिक दूरी कितन किसने तय की है। तो देखो ये अब तरीका यदि आपको ये आता है, ठीक है ना, जरूरी नहीं सवाल आ जाए, ठीक है, लेकिन इसका तरीका आता है इस तरीके से, थोड़ी और कोई मतलब क्या है भाषा डाल दी उसने तो वो तरीका की भाषा आप समझ तो जाओगे कम से कम। देखो क्या है, तीनों में सबसे अधिक दूरी किसने तय की है। तो देखो यहाँ पे क्या है, ये श्रुति है वो क्या है यहाँ से चली है और इस तरीके से क्या है ये आधे वृत्त के बराबर घूमी है। कितने वृत्त के बराबर घूमी है, आधे वृत्त के बराबर, ठीक है। फिर उसके बाद में ये जो आयशा है वो आयशा क्या है, देखो ये चली और ये चली है, ठीक है ना, ये चली है यानी कि दो क्या है जीवाओं के बराबर चली है। और जो हंसा है वो किसके बराबर चली है, वो क्या है पूरे व्यास के बराबर चली है, ठीक है ना। हंसा क्या है पूरे व्यास के बराबर चली है। तो आपको बताना है कि कौन सबसे ज़्यादा चला है, ठीक है ना, इसमें बताना है कौन सबसे ज़्यादा चला है, ठीक है ना। अब देख लो इसमें जो आंसर होने वाला है वो कौन सा होने वाला है। देखो यहाँ पे क्या है श्रुति, श्रुति क्या है अगर सीधी चलती तो सबसे कम चलती, इस तरीके से चलती तो कम चलती, लेकिन क्या है वो घूम के चलिए, घूमती हुई चलिए, ठीक है। आधे व्यास के मतलब क्या है जो हमारी टू, जो टोटल परिधि होती है वो टू पाई आर होती है, कितनी होती है टू पाई आर, यानी क्या है और आधी परिधि के बराबर चलिए, यानी कि क्या है पाई आर के बराबर चलिए वो, ठीक है ना। तो यानी कि त्रिज्या, यानी कि त्रिज्या लिया है और त्रिज्या में भी क्या है थ्री पॉइंट वन फोर जो पाई का मान होता है वो थ्री पॉइंट वन फोर उससे गुणा करने के बाद चलिए इतना चलिए, तो इसका मतलब क्या है सबसे ज़्यादा कौन चली, श्रुति, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, क्या है बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। अगला ऑप्शन, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नीचे एक चित्र के रूप में दिखाई गई दिखाई गई ये आकृति दे रखी है, कौन सा विकल्प ऊपर दी गई रेखा, ऊपर दी गई रेख, ऊपर दी गई रूपरेखा का हिस्सा है, इसमें बताना है, हम विकल्प देख के ही बता सकते हैं इसमें, ठीक है ना। <coughs> देखो क्या है इसमें बताना है, क्या ये है क्या इसमें, ठीक है ना, ये है क्या इसमें, या फिर ये है इसमें, या फिर ये वाला है इसमें, या ये वाला है इसमें, ठीक है ना, तीसरा वाला, चौथा वाला। तो देखो हम क्या देख रहे हैं, जैसे कि ये वाला जो कोना है, देखो क्या कहते हैं, इसे इरेज कर देते हैं, हाँ ए वाला, ए वाला इस तरीके से तो है, इस तरीके से तो है, लेकिन उसके साथ में ये नहीं जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, ये नहीं जुड़ा हुआ है, तो इसलिए क्या है ये ए वाला हमारा क्या है गलत हो जाएगा। दूसरे वाले में देखो, दूसरे वाले में इस तरीके से तो है, लेकिन क्या यदि ये ऐसे होता तो हो जाता सही, लेकिन क्या है इसमें इस तरीके से नहीं जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, ये ऐसे करके ऐसे कोई सा नहीं है, ठीक है, तो ऐसे ही तीसरा वाला नहीं है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, डी ऑप्शन क्या है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है वो, अगले क्वेश्चन में बोल रहा है हमारे लिए <clears throat> नीचे दी गई रचना, नीचे दी गई रचना कुछ सामान टुकड़ों, कुछ समान टुकड़ों से बनाई गई है। इस रचना को बनाने के लिए कितने टुकड़ों का उपयोग किया गया है। तो देखने इसमें क्या है, कितने टुकड़ों का यूज किया गया है। तो देखो एक ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है ना, ये देख रहे हैं कितने टुकड़े हैं। देखो एक तो ये ऊपर लगा हुआ है एक टुकड़ा, एक ये दो, एक इसके नीचे लगा हुआ है तीन, और एक चार, और एक पाँच, और एक छः, और एक सात, और ये ऊपर छोटे छोटे वाले हैं एक ये, ठीक है। तो टोटल मिला कितने, आठ टुकड़े क्या है इसमें यूज किए गए हैं। तो देख लो कौन सा ऑप्शन बनने वाला है हमारा, डी ऑप्शन क्या है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। इसी तरीके के क्या है आपको क्वेश्चन आते हैं VidyaGyan में, तो आप इनको थ्योरेटिकल के बारे में क्या है क्वेश्चनों को पहचान लो, समझ लो उनके लिए, क्योंकि अब आपके पास में केवल दो ही दिन बचे हैं, ठीक है ना। उन दो दिनों में क्या है यदि आपने तरीका वगैरह समझ लिया, ठीक है ना। और देखो उसके जो हमें मैराथन क्लास कराऊंगा शाम के लिए, उस मैराथन क्लास में क्या है जरूर आना आठ बजे में, ठीक है ना, जिससे क्या है आपकी क्या है और भी तैयारी क्या है अच्छे तरीके से होगी, हो सकेगी। बच्चों ने क्या है मैसेज किया था कि पैसेज भी कराओ, तो मैं क्या है पैसेज भी ले <clears throat> लेके आ रहा हूँ शाम के लिए, ठीक है ना, जिससे क्या है आपको क्या है सभी चीज़ों की क्या है जानकारी हो जाए, ठीक है ना। और क्या है इंग्लिश के भी क्वेश्चन आने वाले हैं उसमें, <coughs> सॉरी इंग्लिश के भी क्वेश्चन आने वाले हैं उसमें, ठीक है ना। तो बिल्कुल क्या है आठ बजे तैयार रहना बच्चों, क्योंकि वो क्लास आपको केवल लाइव ही देखने को मिलेगी। यदि आप क्या है आठ बजे लाइव नहीं आ पाए तो क्लास क्या है देखने को नहीं मिलेगी, फिर बाद में क्या है कमेंट मत करना कि सर आपने क्या है ये क्या किया, ठीक है ना। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> देखो अगले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है वो, अगला क्वेश्चन उसका कह रहा है कि क्या है कौन सा नंबर, 59 नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना, कौन सा क्वेश्चन है, 59 नंबर क्वेश्चन। ये कह रहा है मुकेश ने <clears throat> एक कागज के टुकड़े पर ज्यामितीय चित्र बनाया है, ठीक है ना, ये कागज का टुकड़ा है, इस पर क्या बनाया है, ज्यामितीय चित्र बनाया है, ठीक है ना।
चित्र बनाया, फिर उसे, फिर उसने क्या है, कागज़ के नीचे दिखाए गए तरीके से एक आईने के सम, सामने रखा है। इसे क्या है, एक आईने के सामने रख दिए है। आईना मतलब <coughs> सॉरी, आईना मतलब समझ रहे हो ना क्या होता है, आईने का मतलब दर्पण, ठीक है ना। अब देखो ये आईना आया, अब तुम्हें पता ही नहीं होगा कि आईना होता क्या है, तो इन ऐसे शब्दों को मैं क्या है आपको बताता चलूँगा कि इनका मतलब क्या होता है, ठीक है ना। तो आराम से क्या है उसमें क्वेश्चन कर ले जाओगे। अब जब इन, इन मतलब क्या है शब्दों का मतलब ही नहीं पता होगा आपके लिए, तो सवाल कैसे सॉल्व कर पाओगे। तो मैं बार बार कह रहा हूँ क्लास को पूरी देखें, ठीक है ना, और अच्छे तरीके से देखें। और देखो मैराथन क्लास देखने के बाद <coughs> बच्चों वो एक मैराथन मैंने क्या है एक दिन और पहले कराई, यदि आपने नहीं देख रखी हो तो वो जाकर देख लें, ठीक है ना। और उन क्वेश्चनों को क्या है जो पीछे हमने क्या है वीडियो करा रखी है उनको बार बार देखें आप, ठीक है ना, जिससे आपका <coughs> सॉरी जिससे आपका क्या है रिवीजन बार बार हो सके, ठीक है ना, जिससे आपका क्या है रिवीजन बार बार हो सके। देखो अब ज़्यादा न्यू क्वेश्चन क्या है मैं इसीलिए नहीं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन क्या है मैं आपका क्या है कराऊंगा, ठीक है ना। इसमें देखो मैं क्या है आपके लिए जो जो आपने वीडियो देख रखी है उन वीडियो को भी क्या है बार बार देखें, जिससे क्या है आपकी नॉलेज और ज़्यादा गेन हो, ठीक है ना। तो ये ज़रूर करते रहें, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं,
मैक्स फ्रेश चारकोल सिर्फ फ्रेश नहीं मैक्स फ्रेश नया मैक्स फ्रेश चारकोल।
धमाकेदार ताजगी अब किफायती मैक्स फ्रेश अब सिर्फ बीस रुपए में।
फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन। हाँ तो ये क्या है हमारी ज्यामितीय आकृति, और यहाँ पे आईना मतलब क्या है दर्पण लगा हुआ है, इसमें बताना है कि दर्पण में ये आकृति कैसी दिखने वाली है, ठीक है ना। तो एक दो तीन चार, ये चारों ऑप्शन दे रखे हैं, तो बताओ इसमें से क्या है कौन सा विकल्प सही होने वाला है। तो देखो ये जो है इसमें से क्या है, ये जो आकृति दिख रही है इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने पड़ने वाला, ये जैसे कि तैसी रहने वाली है, ठीक है ना। क्योंकि दर्पण इधर लगा हुआ है, अगर नीचे लगा हुआ होता दर्पण तो क्या ये पलट जाती, नीचे की ऊपर आ जाती, ऊपर की नीचे आ जाती, ठीक है ना। तो इस वाली आकृति में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो देखो इसमें नीचे कर दिया तो ये तो गलत हो जाएगा। देखो मैं बार बार बताता हूँ कि विकल्पों को क्या है एलिमिनेट करना सीखो। एलिमिनेट विकल्प करने से क्या होता है कि बहुत आसान हो जाता है सॉल्व, मतलब क्या है पेपर को सॉल्व करना। देखो डायरेक्ट हमें क्या है आंसर नहीं पता होता है तो हम ये देखते हैं गलत कौन सा है, उसे हटाओ पहले, ठीक है ना। तो देखो ये गलत है, ये हटा दिया हमने, ये गलत है, ये हटा दिया हमने, ठीक है, दो हटा दिए। अब उसके बाद में देखो ये वाला क्या है ब्लैंक है, यानी खाली है ये, तो खाली वाला इधर ऊपर रहेगा। तो देखो क्या है खाली वाला ऊपर रहेगा तो इसका मतलब क्या है, देखो ये भरा हुआ कर दिया इन्होंने ऊपर, ये भी हटा दिया। अब देखो हमने क्या है, हमें पता नहीं था कि डायरेक्ट हमारे लिए क्या है कौन सा आंसर हमारा सही था, ठीक है ना। तो हमने क्या है गलत गलत काट के देख लिए, काट दिए, लेकिन क्या हमारा देखो नहीं पता था, फिर भी क्या हमने आंसर ले आए, यानी कि सही वाला बच गया। तो ऐसे क्या करना होता है हमारे एलिमिनेट करके क्या है क्वेश्चनों को क्या सॉल्व करना होता है। तो बच्चों एलिमिनेट करना सीखो जिससे क्या है आपके आंसर सटीक तरीके से आ सकें, ठीक है ना। जैसे डायरेक्ट किसी आंसर, किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं पता होता है तो एलिमिनेट करते हैं हम क्वेश्चनों को, इस तरीके से क्या है एलिमिनेट करते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ नए नए तरीके आपको क्या है बताने वाला हूँ, इस तरीके से क्या है आप क्वेश्चनों को सॉल्व किया जाता है थ्योरेटिकल वाले को, ठीक है ना। <clears throat> देखो साठवां क्वेश्चन, साठवां क्वेश्चन बच्चों दे रखा है हमारे लिए, इसमें बोल रहा है कि क्या है, <clears throat> एक सेकेंड, जिबिन ने ये बता रहा है, हाँ, जिबिन ने एक रंगीन कागज़ के टुकड़े को नीचे दिखाए गए तरीके से क्या है मोड़ा है, यानी कि इस टुकड़े को ऐसे मोड़ लिया है उन्होंने। फिर उसने क्या है मुड़े हुए किनारे से, <clears throat> फिर उसने क्या किया, मुड़े हुए किनारे से एक आकार काट कर निकाला, जैसे कि नीचे दिखाया गया है, ठीक है ना। ये मोड़ा है और इसमें से क्या है ये आकार काट कर निकाल लिया गया है, ठीक है। जब इस आकार को काट कर निकाल लिया जाता है तो काट कर निकाला हुआ कागज़ का टुकड़ा कौन सा होने वाला है वो हमारे लिए इसमें बताना है। तो देखो बच्चों, जब ये जो टुकड़ा है इस तरीके से, कुछ इस तरीके से और कुछ इस तरीके से और कुछ इस तरीके से ये टुकड़ा काटा गया, यानी ये, ये, ये और ये ऐसे टुकड़ा काटा गया। तो यही टुकड़ा यदि पूरा खोलोगे तो इधर भी ऐसे ही बनने वाला है, तो यानी ये, ये, ठीक है ना, और फिर क्या है इस तरीके से इसमें जुड़ जाएगा, ठीक है ना। ये तो ऐसी आकृति कौन सी बन रही है हमारी, ए ऑप्शन वाली क्या आकृति बन जाएगी, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यानी क्या है, sixty one number question. Sixty one number question में क्या बोल रहा है वो, देखो उसका कहने का मतलब है कि तान्या ने एक आयताकार गत्ते का टुकड़ा लिया और उसके किनारे पर, किनारे को एक दूसरे पर ढके बिना नीचे दिखाए गए तरीके से मोड़ा है, ठीक है ना। ये दिख रहा है एक आयताकार टुकड़ा लिया है उसने, <clears throat> ऐसा एक क्या है उसने आयताकार टुकड़ा लिया है, फिर उसे क्या है इसकी तरह क्या है मोड़ा है, फिर उसने नीचे दिखाए गए <coughs> सॉरी दिखाए गए तरीके से क्या है उसको आकार दिखाए गए तरीके से उस आकार के हर तरफ एक बिंदु वाली रेखा बनाई गई है, यानी कि इस तरीके से इसने क्या है रेखा बना दी गई है। फिर तान्या ने उस गत्ते को खोल दिया गया, फिर तान्या ने क्या है उस गत्ते को खोल दिया गया। तो इनमें से बताओ कौन सा गत्ता खुलने वाला है। तो देखो इसमें ये ऐसी लाइनें तो आएंगी नहीं, क्योंकि ये खुलेगा तो सीधा सीधा ये क्या है इस तरीके से आने वाला है। तो देख लो ऐसा ऑप्शन कौन सा बन रहा है, बी ऑप्शन क्या हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन आपके आने वाले हैं VidyaGyan में, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे तरीके से क्या इनका तरीका समझ जाओ कि कैसे इनको क्या है देखा जाता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और शाम को क्या है मैं बार बार बता रहा हूँ, शाम को आठ बजे आना मत भूल जाना, ठीक है ना। क्या एक मैराथन और लिखा है, क्योंकि आपकी क्या है बहुत ही ज़्यादा क्या है आप लोगों आप बच्चों आप लोगों का क्या है कमेंट आ रहे थे, इसलिए क्या है मैंने सोचा कि बच्चों को क्या है और मतलब क्या है थोड़ा और अच्छे से क्या है पेपर हो जाएगा। तो मैंने क्या है एक जो इसमें पैसेज वगैरह भी क्या है इंग्लिश के क्वेश्चन भी इसमें लेके आ रहा हूँ, ठीक है ना। तो वो क्लास क्या है मैं बता रहा हूँ लाइव ही देखने को मिलेगी और लाइव आ जाना सभी लोग, ठीक है ना, क्योंकि क्या है वो क्लास आपको बाद में देखने को नहीं मिलेगी और आगे पर आपको टाइम भी नहीं देखने का, ठीक है, क्योंकि अगले दिन क्या है आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा, फिर क्या क्या ही देखना उन क्लासों का, कोई फ़ायदा नहीं है देखने का, ठीक है ना। तो क्या है आठ बजे <clears throat> बिल्कुल टाइम क्या है उसमें बर्बाद नहीं किया जाएगा आपका, बिल्कुल क्या है सटीक आंसर आपको दिए जाएंगे, ठीक है ना, और बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से क्या है क्वेश्चनों को कराई जाएंगे, ठीक है। देखो ऊपर दिए गए एक ऊपर दिए गए एक या उससे अधिक त्रिभुज का प्रयोग करके, ठीक है ना, एक या फिर क्या है उससे अधिक त्रिभुजों को प्रयोग करके नीचे दी गई कौन सी आकृति बन सकती है। नोट, किसी भी आकृति में त्रिभुज एक दूसरे के ऊपर ढके हुए नहीं हैं। तो यानी कि देखो तुम्हें क्या दिया गया, ये ऐसी एक ट्रायंगल दिया गया, यानी एक त्रिभुज इस तरीके का दिया गया। अब बताओ इस त्रिभुज से क्या है कौन सी आकृति बनी हुई है। अब एक से ज़्यादा क्या है ऐसे त्रिभुज हैं आपके पास में, ठीक है ना, वो त्रिभुज कौन से इसमें हो सकते हैं। तो बोल रहा है आकृति वन है, ये आकृति टू है, या आकृति थ्री है। हम्म, तो आपको बताना है कौन सी आकृति इनमें बन सकती है। क्या पहली बन सकती है, क्या आकृति दूसरी बन सकती है, आकृति तीसरी बन सकती है, ठीक है ना, या एक या दो बन सकती हैं, या दो या तीन बन सकती है, ये सभी बन सकती हैं इस त्रिभुज से आकृति। तो देखो इसका जो आंसर बनने वाला है, देखो इसमें भी ट्रायंगल लगा हुआ है, इसमें भी ट्रायंगल लगा हुआ है, देखो इधर इधर ट्रायंगल लगा हुआ है, इधर इधर ट्रायंगल, यहाँ पे देखो ये लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, ये लगा हुआ है, यहाँ पे देखो ये ट्रायंगल लगे हुए हैं, ये लगे हुए हैं, ये लगे हुए हैं, ये लगे हुए हैं, ये लगे, ट्रायंगल लगे हुए हैं सभी में। तो हमने क्या देखा कि तीनों आकृतियों में क्या है, ये त्रिभुज क्या है लगे हुए हैं, यानी ट्रायंगल लगे हुए हैं। तो इसका मतलब क्या है, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी तीनों आकृति क्या है इसी त्रिभुज से क्या है बनाकर मिलकर बनाई गई है, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, sixty three number question. Sixty three number question में क्या बोल रहा है वो कि तीन लोग नीचे दिखाए गए तरीके से खड़े हैं, यानी कि ये खड़े हैं शरत, उमेश और अजय, ठीक है ना। उमेश है शरत के बाएं और अजय, अजय के दाएं, ठीक है ना। इसमें बताना है कि जो उमेश है वो उमेश है क्या शरत के बाएं है, <clears throat> ठीक है ना। तो देखो क्या शरत के बाएं है, तो बिल्कुल सही है, शरत के तो बाएं है, और अजय के दाएं, ठीक है ना। तो क्या बताना है इसमें कि अजय के दाएं है, ठीक है ना। तो अजय के क्या है दाएं, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर बनने वाला है वो क्या हो जाएगा, शरत क्या है, शरत के दाएं और अजय के बाएं, ठीक है ना। इनमें कौन बताना है।